Lesson number 5, exercise 4.2, question number 8। आइए इसको सॉल्व करते हैं। ये देखें, 1 over x square minus 1 into x plus 1। अब बज़ाहिर तो एक फैक्टर आ गया क्वाड्रेटिक, बट आप देख रहे हैं एक्स स्क्वायर माइनस 1 जो है वो रिड्यूसेबल क्वाड्रेटिक फैक्टर है, उसको हम ब्रेक कर सकते हैं। कैसे करेंगे ब्रेक, देखें ज़रा। ये देखें, सिंस एक्स स्क्वायर माइनस 1 को हम लिख सकते हैं x square minus 1 whole square, ये फार्मूला बन जाता है ए स्क्वायर माइनस है बी स्क्वायर। तो x minus 1 x plus 1 x square minus 1, तो इस सारे को लिख दें 1 over x square minus 1 x plus 1, तो ये आ जाएगा 1 ओवर जो पहला फैक्टर है वो बनेगा एक्स माइनस 1, फिर आएगा एक्स प्लस 1, और एक एक्स प्लस 1 पहले से मौजूद था, अब रिपीट हो गया एक्स प्लस 1, तो इसको लिख दें 1 over x square minus 1 into x plus 1, 1 over ये देखें एक्स माइनस 1 और ये आ गया x plus 1 whole square. सवाल बज़ाहिर हमें ऐसा दिखाई दे रहा था जो पता नहीं चल रहा था कौन सा केस बन रहा है, बट जब हमने उसको सिंप्लीफाई किया तो पता लग गया कि ये केस नंबर 2 बन रहा है, रिपीटेड लीनियर फैक्टर्स। आइए इसको देखते हैं कि इसके कैसे बनेंगे partials. Now 1 over x minus 1 x plus 1 square, ये देखें ये a over x minus 1 आएगा plus b over x plus 1 आएगा plus c over x plus 1 square हो जाएगा। तो अब इसको आपके लिए सॉल्व करना कोई इश्यू नहीं है। जिस तरह हमने क्वेश्चन नंबर 1 को सॉल्व किया उसी पैटर्न पे उसी मेथड को अप्लाई करके आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब यहाँ पर तीन कॉन्स्टेंट्स हैं, capital A, capital B and capital C. हो सकता है कोई से दो कॉन्स्टेंट्स की वैल्यू आप डायरेक्टली फाइंड कर लें, फिर उससे आप उसको एक्सपेंड करके थर्ड कांस्टेंट की वैल्यू भी फाइंड करेंगे। क्या टेक्निक अप्लाई करेंगे जब हमने कोफिशिएंट्स को कंपेयर करने की बात की, तो इसको आपने खुद सॉल्व करना है।